कॉंग्रिस सांचत राहूल गांधी ने अपने खिलाफ एडी की रेड की आशंगा जताई है वहीं राहूल गांधी के इस दावे पर बेहार सरकार के मंत्री शिर्वन कुमार ने कहा कि राहूल गांधी बड़े नेता है उनको डरने की क्या जरुत है अगर कुछ उन्होंने कुछ किया ही नहीं है तो डरने की जरुत नहीं है किसी भी व्यक्ति को CBI हो, ED हो उसे डरने की जरुत नहीं है वहीं आरक्षण के मुद्दे पर शिर्वन कुमार ने कहा कि अभी मामला सुप्रीम कोर्ट में है बेहार की सरकार और मुख्यमंद्री ने बिलकुल समिक्षा करके उसकी पूरी तरह से कसोटी पर निन लिया है और माननी औचे न्याले का उसमें कुछ अब्जर्वेशन है हम लोग सुप्रीम कोर्ट में गए हैं हम लोग आशानवित हैं कि बेहार की जनता का अहित नहीं होगा अभी भी हमें न्याले पर भरोसा है ठीक ढंक से काम हो राहूल गांधी जी बहुत बड़े निता है उनको डरने क्या जरूरत है अगर कुछ उन्होंने कुछ नहीं किया है और तो डरने क्या जरूरत है किसी भी व्यक्ति को CBI हो ED हो जो भी हो उसे डरने क्या जरूरत है अगर अच्छा काम किये है कोई गड़बडी नहीं किये है अपने जीवन में तो उनको डरने को यह सकता नहीं अभी तो मामला सुप्रिम कोट में है और विहार की सरकार और विहार के लोग प्रेबुक्ष मंत्री जी ने बेलकुल समिख्षा करके उसको पूरी तरह से कसाउटी पर कस करके उस पर निर्ने लिया उन्होंने और मानने उची नियाले का कुछ उसमें अबजर्वेसर है उसको लेकर हम लोग सुप्रिम कोट में गए है आसानवित है कि बिहार की जनता का हित नहीं होगा और बिहार की सरकार ने जो किया है बिहार की जनता के हित में किया था उस पर अभी भी भरोसा है नियाले पर की ठीक ढंक से काम हो कहा कि निश्चित तोर पर हम लोग ये भी चाह रहे हैं कि आरक्षन बढ़ना चाहीए मानिया नियाले का फैसला है ज्यादा हम टिपनी नहीं करेंगे हम लोग परतिवद हैं हमारी पार्टी और एंडिये की सरकार की गरीबों का रक्षन बढ़े और यहां के गरीबों जो खास करके सीएस्टी है वो आगे बढ़े समाज की मुखधारा में आए समिधान से उनको न लेकिन अब हिजान करने से नहीं किया हम समझते हैं कि जो भी उन्हों कहा चिराक पास्वान जी ने मानिया नयाले क्या कि जैसे पहले वेवास्ता उसे होना चाहिए लेकिन हम समझते हैं कि मानिय मुखमंत्री जी ने महादलीत आयोग यहाँ पर लगा करके महादलीतों के लिए अलग काटेगरी की है तो सब काटेगरी का वही कुछ मामला है लेकिन अभी ज़्यादा टिकनी हम लोग नहीं करेंगे पूरी हम लोग उसको पढ़ लेते हैं उसक कहा गया है कि बिलकुल अलट रहें पटना से अभिशे कुमार सिंग की रिपोर्ट